hello dosto, swagat hai apka नई वीडियो के अंदर, जिसके अंदर आज अपन लेके आए आपके लिए term2 का सेकंड चैप्टर class 10 science कौन सा होने वाला है, periodic classification of elements. ठीक है, तो इसके अंदर जो है अपन पूरे चैप्टर को one shot के अंदर क्लियर कर देंगे और कुछ ही घंटों के अंदर अपन चैप्टर को क्लियर कर देंगे। कोशिश करेंगे एक घंटे के अंदर चैप्टर क्लियर हो जाए। आप हमारे साथ बने रहिए, आप हमारे साथ बने रहोगे तो चैप्टर शायद जल्दी खत्म हो जाएगा। और वीडियो को एंड तक देखना। और एक चीज़ और कि आपको पहली वाली वीडियो अच्छी लगी थी, 100 के ऊपर व्यूज़ गए हैं, लेकिन लाइक नहीं करता कोई भी, तो लाइक कर दिया करिए। ठीक है, लाइक अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिए। अगर आपको कुछ कहना है, मुझसे कुछ कहना है तो कमेंट करिए और मुझको बताइए कि ये कमी है या फिर आपको ये भी करना चाहिए हमारे लिए, आपको ये चाहिए अभी तुरंत तुरंत में, तो आप मुझको बताइए, हम वो भी करेंगे। तो चलते हैं आगे वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। term2 का one shot में क्लियर करेंगे periodic classification of element class 10th science. आगे चलते हैं, तो आगे चलते अपन देखते हैं कि आखिर जो periodic table है ना, अपनी जो periodic table है, आखिर periodic table का नीड क्या है। आखिर अपन ने जो periodic classification of elements करा है वो क्लासिफिकेशन करा क्यों है। बेसिक सी बात इतनी है कि आखिर जो क्लासिफिकेशन करा है, आपको दिख रहा होगा, आप देख लीजिए पहले, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। सुनिए, अब आपको पता होना चाहिए कि अपन ने जो क्लासिफिकेशन करा है वो क्यों करा है, क्लासिफिकेशन की जरूरत क्या है। ठीक है, तो आप जानते हो कि अगर आपके ड्राम बॉक्स के अंदर या फिर आप देखते हो आपके बैग के अंदर कितनी सारी चीजें होती है, वाटर बोतल होती है, आपका टिफिन होता है, आपका इरेजर, पेंसिल, कटर, शॉर्पनर जो भी है <laughs> सब मैंने बोल दिया इरेजर पेंसिल, ये भी जो ज्योमेट्री बॉक्स है वो अलग होता है, आपका बुक्स अलग होती है, नोटबुक्स अलग होती है और आपके ड्राइंग बुक अलग होती है। तो ऐसी एक बैग के अंदर ये सारी चीजें पड़ी हुई है। लेकिन जब बात आती है इनको जमाने की, तो हर बच्चा इंटेलिजेंट है कि हमको कैसे जमाना है। वो क्या करता है, वाटर बोतल को बाहर की साइड एक जेम होती है उसमें रखता है, टिफिन को ऊपर ही ऊपर रख देता है, और जो बुक्स है उसको पीछे वाली चेन में और जो नोटबुक्स है उनको आगे वाली चेन में। ऐसे आप क्लासिफिकेशन करते हो ना। जब आपसे कोई मैम कहती है कि मेरी science की होमवर्क की नोटबुक निकालिए, तो आप क्या करते हो, उसी चेन को खोलते हो जिसके अंदर वो नोटबुक प्रेजेंट है। ठीक है, तो ये होती है क्लासिफिकेशन। तो इसी तरीके से आपके पास बहुत सारे एलिमेंट है, बहुत सारे एलिमेंट है 118। तो 118 एलिमेंट जो हैं, क्या उनको एक साथ एक ढेर की तरह रखना सही है? नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी अपन को पता ही नहीं चलेगा कौन सा एलिमेंट कहाँ पे पड़ा हुआ है, ढेर के अंदर कोई पता चलता है क्या? नहीं पता चलता। तो उनको जमाना, उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी के डिफरेंस पर, सिमिलरिटीज पर उनको जमाना, वही क्या कहलाता है, क्लासिफिकेशन ऑफ elements कहलाता है। अब अपन जानते हैं कि सबसे अच्छी चीज क्या है। अगर अपन को बताना है कि भाई साहब ये चीज यहाँ रखी हुई है, तो सबसे बेस्ट है कि उसकी एक टेबल बना के दो। आपने चार्ट तो ड्रॉ किया होगा ना, बायो चार्ट जो भी है आपका, ग्राफ रिप्रेजेंटेशन, तो आपने टेबल बनाई थी उसकी। तो चार्ट बनाने के लिए सबसे पहले टेबल बनानी पड़ती है, और टेबल जो है ना वो बहुत ईजी मेथड है किसी चीज को समझने का, है ना। तो इसीलिए ही अपन ने टेबल को बनाया, periodic table को बनाया, उन क्लासिफिकेशन ऑफ elements, elements के क्लासिफिकेशन कर दिए, और देन अपन ने क्या करा, periodic table को बनाया। आवाज थोड़ी खराब हो सकती है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। periodic table के अंदर अपन देखते हैं कि अपन को किसी चीज को जमाना है तो उसकी नीड है कि उसको कैसे जमाएं। तो क्लासिफिकेशन के आधार पर अपन ने elements को क्लासिफाई किया, देन अपन ने उसको टेबल के रूप में जमाया, जिसको अपन क्या कहते हैं, periodic table कहते हैं, ठीक है। सुनिए, अब इसके बारे में देख लेते हैं जो आपकी बुक में लिख रहा है, आपको देखो दिख जाएगा, मैं हट जाता हूँ साइड में, इसको थोड़ा साइड में ले लेते हैं, ये नहीं होगा। सुनिए, periodic classification of element, need of periodic table के अंदर देखते हैं अपन, देखिए आपको है ना, all substance are made up of elements. At present there are 118 elements known, out of 98 are natural occurring. 98 elements nature से प्राप्त होते हैं और ह्यूमन मेड है, मैन मेड है। 118 elements अपने पास हैं। अब इनको जमाना एक बड़ा काम है, उनको जमाना पड़ेगा। 118 elements को अपने से थोड़ा ना कह सकते हैं कि इधर जो पड़े हैं वो सब की सब क्या है, एक जैसी प्रॉपर्टी शो करते हैं, नहीं, कुछ अलग भी करते हैं, ठीक है। तो उनको जमाना कहता अलग कॉन्सेप्ट है। Occurring in order of to study properties of all elements separately. सारे elements की प्रॉपर्टी को अलग-अलग तरीके से सेपरेट करके पढ़ने के लिए feel the necessity to group elements that have the similar properties together. Necessity feel हुई कि उनको ऐसे ग्रुप्स बनाया जाए जिनकी केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी एक जैसी है, उनको एक साथ रख दिया जाए ताकि उनकी जो प्रॉपर्टी में डिफरेंस है वो ज्यादा ना हो, ठीक है। जैसे कि मान लो कि सॉलिड है, जो मेटल है, तो मेटल्स को एक साथ रख दो और नॉन मेटल्स को अलग रखो। ऐसे नहीं मेटल और नॉन मेटल को एक साथ रख दिया तो डिफरेंस करना भारी हो जाएगा कि कौन मेटल है कौन नॉन मेटल है। तो मेटल्स को अलग रखो, नॉन मेटल्स को अलग रखो, जो मेटलॉइड्स है उनको अलग रखो, ठीक है। तो ये जरूरी है, है ना। तो उसी तरीके से उनकी प्रॉपर्टीज को अलग-अलग रखना बहुत जरूरी था, उसके लिए अपन को नीड हुई। The need of the need of a order of classification of element should be arranged in form of table. और एक नीड ये भी थी कि जो ऑर्डर ऑफ क्लासिफिकेशन है ना, कि उनको जब जब डिस्क्राइब किया गया है उनकी प्रॉपर्टीज के आधार पर जो भी क्लासिफिकेशन कराया अपन ने, वो एक टेबल के अकॉर्डिंग होना चाहिए ताकि उसको पढ़ने में ज्यादा दिक्कत ना हो। एक टेबल जो है ना वो बहुत सारी चीजें बता जाती है, है ना, तो उसके अकॉर्डिंग उनको जमाना होना, तो, तो periodic table की ये भी नीड थी, ठीक है।
आगे चलते हैं नीड ऑफ periodic table के आगे, अर्लियर अटेम्प्ट्स और earlier attempts at the classification of elements. Attempts होते हैं, मान लो कि आज अपन को कोई ऐसा जानवर मिलता है समुद्र के अंदर जो कि डिफरेंट है ऑल एनिमल्स से, तो अपन क्या करेंगे, उसके ऊपर अपने रिसर्च करेंगे कि भाई साहब ये आया कहाँ से है, ये कौन से पानी के अंदर रहता है, ये समुद्री पानी के अंदर रहता है या एक्वाटिक है, या फिर आप कह सकते हो ये उड़ भी सकता है क्या, ये क्या-क्या खाता है, क्या-क्या पीता है। तो अटेम्प्ट्स करने पड़ेंगे। तो पहला कोई आया जिसने उस देखो देखा तो वो देखेगा कि भाई साहब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी ऐसी है, और जो दूसरा आएगा वो कहेगा कि भाई साहब इसकी केमिकल प्रॉपर्टी ऐसी है कि ये कुछ ऐसी, अ, अ, कुछ खाना खाता है जो कि हरे पत्ते हैं। <laughs> तो वो दूसरा आया है ना, तीसरा कहेगा कि नहीं भाई साहब ये तो पानी में भी रह सकता है और ये उड़ भी सकता है। तो ऐसे अटेम्प्ट्स होते हैं, है ना। जब आपको कुछ नई चीज मिलती है ना तो एक दो इंसान मिलकर उसको करने की कोशिश करते हैं, लेकिन पॉसिबल नहीं है एक पे वो एक बार में ही संभव हो जाए, कभी कभार हो भी जाता है। तो जो अटेम्प्ट्स है ना वो होते हैं। तो सबसे पहला जो अटेम्प्ट है periodic table बनाने के लिए वो डोबेराइनर ने किया है। dobernier traids नाम से उसको जाना जाता है। ट्रेड्स का मतलब तीन ग्रुप है, मतलब एक ग्रुप के अंदर तीन एलिमेंट्स, तो उसको अपन ट्रेड्स कहते हैं। सुनिए, dobernier ट्रेड के बारे में अगर अपन बात करते हैं तो देखो अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। He arrange three elements with similar properties into groups. उसने तीन एलिमेंट्स को सिमिलर प्रॉपर्टी, जो कि सिमिलर प्रॉपर्टी शो करते हैं, उसको उन तीन एलिमेंट्स को ग्रुप के अंदर रखा। What is group? Group आप जानते हो? नहीं जानते तो देखिए ये ग्रुप होता है एक सीधी, एक सीधी वर्टिकल कॉलम यानी ग्रुप, है ना, वर्टिकल कॉलम यानी ग्रुप, हॉरिजॉन्टल रो यानी पीरियड्स, ठीक है। तो वर्टिकल कॉलम जो होते हैं ना, कॉलम यानी डब्बा, तो जो वर्टिकल यानी सीधे खड़े हुए, तो सीधे खड़े हुए जो डब्बे होते हैं ना उनको अपन ग्रुप्स कहते हैं। उन सबको अपन क्या कहते हैं? ग्रुप्स। कॉलम के ऊपर कॉलम, मतलब एक डिब्बे के ऊपर डिब्बा, डिब्बे के ऊपर डिब्बा, तो उसको अपन क्या कहेंगे? पूरे को ग्रुप कहेंगे, ठीक है। तो ये, ये ग्रुप, और इसी ग्रुप के अंदर उन्होंने तीन एलिमेंट्स को रखा। तो पहला एलिमेंट, दूसरा एलिमेंट और ये तीसरा एलिमेंट। तो ऐसे तीन एलिमेंट्स को एक ग्रुप के अंदर रखा और जो कि एक सिमिलर प्रॉपर्टी शो करते थे, और इसी ग्रुप को क्या नाम दिया? ट्रेड्स नाम दिया। मतलब इन तीन एलिमेंट्स का एक ग्रुप जो है उसको ट्रेड नाम दिया। ट्रेड का मतलब तीन। And showed that when the three elements of a triad are arranged in order of increasing atomic mass, और ये जो कॉलम के नीचे कॉलम थे ना, जो एटम के एलिमेंट के नीचे एलिमेंट थे, वो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ क्या थे? एटॉमिक मास थे। आप देख सकते हो, एक बार टेबल को स्क्रीनशॉट लेना तो ले लीजिए।
तो जो एक के नीचे जो एक एटम थे, एलिमेंट थे, वो इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या थे, एटॉमिक मास थे। मतलब पहले का एटॉमिक मास मान लो मैं कहता हूं 20 है, तो दूसरे का क्या होगा 22, तीसरे का क्या होगा 23, है ना। तो ऐसे जमे हुए थे, मतलब एक के नीचे एक जो आ रहा था उनका जो एटॉमिक मास था वो बढ़ता जा रहा था। इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग इनको जमाया गया था। एटॉमिक मास की ऐसा यूनिट होती है ए एम यू, है ना, जिसको आप यू भी लिख सकते हो, तो <clears throat> वो अलग है, है ना, वो कॉन्सेप्ट आपको बता दिया गया है, है ना। तो इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग था, ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है जिसको आप नोट कर सकते हो, ठीक है। And atomic mass of the middle element are रफली in average of atomic mass of two elements. और जो बीच का जो एलिमेंट है ना, उसका जो एटॉमिक मास है वो दोनों एलिमेंट्स का ऊपर नीचे, जो उसके बीच वाला है ना, उसके ऊपर वाला एलिमेंट, उसके नीचे वाला एलिमेंट, उन दोनों के एलिमेंट्स के एवरेज मास के क्या था, बराबर था। एवरेज मास जानते हो? एवरेज मास नहीं जानते तो सुनिए, एवरेज मास का, एवरेज मास का फॉर्मूला होता है, आप कह सकते हो कि एवरेज मास का फॉर्मूला होता है कि सम ऑफ नंबर, एवरेज निकालने का, sum of number upon total number of element, आ, कुछ भी कह सकते हो, जो भी एलिमेंट है, जो भी सब्सटेंस आपको दे रखा है, ठीक है। सम ऑफ नंबर, जो नंबर दे रखे हैं उनका टोटल अपॉन जो कितने नंबर दे रखे हैं उनका, अ, कितने नंबर है, टोटल कितने नंबर है उनका डिवाइड कर दो, एवरेज निकल जाएगा। तो बीच वाला जो एलिमेंट है ना, वो ऊपर नीचे के दोनों एलिमेंट्स के एवरेज था, उसका मास जो आएगा उसके बिल्कुल इक्वल था। जैसे देखते हैं, ये तो मैंने अभी थोड़ा गलत लिखा है, तो मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बताया था एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर, उसके dobernier traids के उन्होंने दिए हैं, उस ट्रेड को अपन देखते हैं, आप समझ जाओगे। तीन ट्रेड मैंने यहाँ पे लिख भी रखे हैं, देखो सोडियम, लिथियम, पोटेशियम, है ना, C A, S R, B A, calcium, bromine, chlorine, bromine और आयोडीन। तो मैंने आपको तीन ग्रुप लिख रखे हैं, इसके बारे में और देख लेते हैं अपन आगे जाकर, ठीक है। ये दिख रहे हैं आपको dobernier traids, तो इन ट्रेड्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये डोबेराइनर के ट्रेड्स हैं, मतलब ये एक ग्रुप है, उसके अंदर तीन एलिमेंट्स उसने रखे हैं। हम्म, एक ग्रुप के अंदर तीन एलिमेंट्स हैं, मतलब ग्रुप चेंज नहीं किया उसने, तो एक ही ग्रुप के अंदर तीन एलिमेंट्स रखे हैं with increasing in order of atomic mass. तो ये ट्रेड बनाए उन्होंने। तो देखो लिथियम का मास है 7 और पोटेशियम का मास है 39। अब 7 और 39 को प्लस करोगे और 2 नंबर है तो उनको डिवाइड करोगे तो 23 आता है। तो देखिए जो सोडियम है उसका मास कितना है 23। तो यही कहना चाह रहा है वो कि जो दोनों है ना ऊपर के जो एलिमेंट्स है ऊपर नीचे के, उनका एवरेज मास जब निकालोगे तो वो जो एवरेज मास है ना वो बीच के एलिमेंट का क्या होता है, सिमिलर मास होता है, मतलब बीच का एलिमेंट जो उसका मास भी कैसा होगा, बिल्कुल दोनों के एवरेज मास के इक्वल होगा, ठीक है। तो वो यही कहना चाहता है। इसी तरीके से इनके कैलकुलेट कर सकते हो जो कि दे रखे हैं आपको कैलकुलेट कर कर। ये dobernier traids है, इसको ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे और पूछा भी नहीं जाता आपसे, dobernier traids के टेबल के बारे में नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ उसके क्लासिफिकेशन के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। तो उसने क्लासिफिकेशन क्या किया था कि उसने ती-, एक ग्रुप के अंदर तीन एलिमेंट्स को जमाया with increasing order of atomic mass, उसी को क्या नाम दिया उसने, ट्रेड्स नाम दिया। ऐसे कितने ट्रेड्स बनाए उसने, तीन ट्रेड बनाए, ठीक है। न्यूलैंड का लॉ ऑफ ऑक्टेव देखते हैं। लॉ ऑफ ऑक्टेव, ऑक्टेव के नाम से समझ में आ रहा होगा आपको कि ऑक्टेव का मतलब क्या है। ऑक्टेव का मतलब है एट, है ना। तो जान सकते हो कि भाई साहब एट रिलेटेड उसने क्या चीज देखी होगी। तो मान लो कि न्यूलैंड ने कहा था, मैं आपको बता देता हूँ, इसके अंदर पढ़ेगा, चलो इसके अंदर पढ़ते हैं, देन आपको बताते हैं, ठीक है। सुनिए, न्यूलैंड का लॉ ऑफ ऑक्टेव के बारे में देखें तो Newland arrange the non elements in order of increasing, in order of increasing atomic mass. इन्होंने भी एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में एलिमेंट्स को जमाया and found that every eighth element had the property similar to the first. उन्होंने क्या देखा, उन्होंने ऑर्डर ऑफ एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही जमाया, ठीक है। लेकिन उन्होंने क्या देखा, एवरी जो एट्थ एलिमेंट था ना, कि मान लो जो एव-, जो हमेशा की तरह जो एट्थ एलिमेंट है ना, वो पहले एलिमेंट की क्या कर रहा है, सेम प्रॉपर्टीज को शो कर रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो एग्जांपल के अंदर कैसे किस, किसकी तरह कैसे म्यूजिक रिदम, म्यूजिक रिदम होती है ना, सारे गामा पादई सा, तो जो सा है एट्थ एलिमेंट वो बिल्कुल पहले एलिमेंट की तरह सा सेम प्रॉपर्टी शो कर रहा है। तो ये उनका कॉन्सेप्ट था, ठीक है। उनने म्यूजिक रिदम से उसको कॉन्सेप्ट को क्लियर करा, ठीक है। तो सारे गामा पादा नी सा, मेरे स्वर इतने अच्छे नहीं है लेकिन आप कहोगे तो क्लास ले लेंगे, है ना। <laughs> तो ये जो सा है ना वो आगे वाले एलिमेंट की प्रॉपर्टीज क्या कर रहा है, बिल्कुल सेम शो कर रहा है। तो उन्होंने कहा जो एवरी एट्थ एलिमेंट है ना वो फर्स्ट एलिमेंट की क्या कर रहा है, प्रॉपर्टीज को शो कर रहा है, सेम प्रॉपर्टीज को शो कर रहा है। इनके ड्रॉबैक्स क्या थे, सबसे पहले टेबल देख लेते हैं, देन ड्रॉबैक्स की बात करते हैं। जो उन्होंने कहा है क्या वो सही है तो देख लेते हैं। तो इनकी टेबल देखिए आप, इस टेबल के नीचे कोई घोटाला है उसको मैं बताऊंगा आपको। तो न्यूलैंड की टेबल को देख लेते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग है। देखो जब भी अपन कुछ अटेम्प्ट करते हैं ना तो वो अपने लिए बेस्ट होती है। अपन मान लो कुछ चीज को करने की कोशिश कर रहे हैं तो पहला जो अटेम्प्ट है ना अपना वो बेस्ट होता है अपने लिए, लेकिन क्या पता कि उसके अंदर कोई ड्रॉबैक्स निकल जाए। जैसे कि आपने बचपन में कोई गाड़ी बनाई होगी मोटर से, तो आपने मोटर को डायरेक्ट ही बैटरी से कनेक्ट कर दिया, तो आपकी जो गाड़ी है ना वो चलती नहीं है, वो एक जगह पे फिरती है। तो वो अटेम्प्ट आपका गलत हो गया कि आपने डायरेक्ट मोटर को कनेक्ट किया। अब आप क्या करोगे, उसको थोड़ा मॉडिफाई करोगे। तो सेम कॉन्सेप्ट है कि डॉबिनियर से कुछ गलती हुई तो न्यूलैंड ने उसको मॉडिफाई किया, लेकिन कॉन्सेप्ट क्या था कि अरेंज किससे किया उसने, डायरेक्ट मोटर से।
सेम कॉन्सेप्ट इसके साथ भी है कि उन्होंने किससे अरेंज किया, atomic increasing of order of atomic mass. दोनों की प्रॉपर्टीज में सिमिलर क्या है, एटॉमिक मास का इंक्रीजमेंट सिमिलर है। समझ रहे हो कि डोबेराइनर ने भी increasing order of atomic mass में उन्होंने क्लासिफिकेशन किया, इसी तरीके से न्यूलैंड ने भी increasing order of atomic mass में क्लासिफिकेशन किया। तो दोनों में प्रॉपर्टीज में सिमिलरिटी यही थी कि एटॉमिक मास का इंक्रीजमेंट था, ठीक है, और फेलियर भी यही रहा उनका। सुनिए टेबल के बारे में देखते हैं कि देखो <clears throat> हाइड्रोजन से लेकर क्लोरीन तक सारी चीजें सही है, इधर से ऊपर गए नीचे से ऊपर गए, सब चीज सही है, हम्म, और आयरन तक भी सारी चीजें सही हैं, एकदम कॉन्सेप्ट में जमे हुए हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद में क्या, देखो इस ग्रुप के अंदर देखो जरा, इस वाला, इस वाले ग्रुप के अंदर देखो कि <coughs> सॉरी, इस ग्रुप के अंदर देखो आप देखते हो कि कोबाल्ट और निकल एक साथ है, ठीक है। इस ग्रुप के अंदर आप देखते हो कि ये दोनों एक साथ हैं मेटल्स, दो गलतियाँ, ठीक है। इस वाले ग्रुप के अंदर देखते हो कि ये एक साथ हैं और इस वाले के अंदर देखते हो कि ये साथ हैं, तो एक साथ दो एलिमेंट्स क्या रह सकते हैं एक कॉलम, एक ग्रुप के अंदर? हाँ पॉसिबल तो है, लेकिन नहीं रह सकते क्योंकि उनकी एक जैसी प्रॉपर्टीज नहीं होती, उनके एटॉमिक मास के अंदर कुछ तो डिफरेंस होगा जिससे वो कुछ तो प्रॉपर्टीज अलग डिफरेंट शो करेंगे। तो इनको भले ही एक से नीचे एक जमा देते लेकिन एक साथ नहीं जमाना चाहिए था, वो उनका एक ड्रॉबैक था। और आप देख लीजिए इसको ढंग से, ढंग से देख लीजिए, और अपन चलते हैं ड्रॉबैक के ऊपर, ठीक है। तो अब ड्रॉबैक की बात करते हैं, ठीक है। तो ड्रॉबैक की बात करें, अगर न्यूलैंड भाई साहब के ड्रॉबैक्स की बात करें तो available up to applicable up to calcium, calcium तक एप्लीकेबल थे ये, मतलब कुछ ही एलिमेंट्स तक इन्होंने ऑक्टेव को पूरा किया, ठीक है, बाकी ऑक्टेव को पूरा नहीं कर पाए। मतलब एक ग्रुप के अंदर 8 एलिमेंट है तो पहला और लास्ट वाला मैच हो रहा है, पहला लास्ट वाला मैच हो रहा है, पहला लास्ट वाला मैच हो रहा है, तो वो कैल्शियम तक ही मैच हो रहा है, ठीक है। तीन ग्रुप के अंदर कैल्शियम तक ही मैच हो रहा है, वो उनका ड्रॉबैक था। Presence of analogous pairing, analogous pairing मतलब गड़बड़ पेयरिंग, पेयरिंग तो थी वो तो सही है, बट एनालॉगस मतलब गड़बड़। अब गड़बड़ क्या देखते हैं, कुछ तो गड़बड़ है, है ना? <laughs> देखते हैं। सुनिए अब इस टेबल को जरा ध्यान से देखिए, मैंने आपको एक हिंट नीचे दे रखी है कि कोबाल्ट का एटॉमिक मास कितना है 58.94 और निकल का एटॉमिक मास कितना है 58.69। जरा देख लीजिए, है ना, ये दे रखा है। तो 69 और 94 कौन बड़ा है, कोबाल्ट का मास ज्यादा है। तो पहले कौन आना चाहिए, increasing order of atomic mass है ना, तो सबसे पहले छोटा आना चाहिए, देन बड़ा बड़ा बड़ा। तो सबसे पहले आना कौन चाहिए, निकल आना चाहिए, बाद में कोबाल्ट आएगा। लेकिन इन्होंने क्या करा है, ये तो डूब गया, देखो इन्होंने क्या करा है, इन्होंने कोबाल्ट को पहले लिया है, निकल को बाद में लिया है। क्या दिख रहा है आपको, इन्होंने कोबाल्ट को पहले लिया है, निकल को बाद में लिया है। तो ये उनका क्या था, एनालॉगस पेयरिंग थी। और ऐसा इसी के साथ नहीं था, ऐसा बहुत के साथ था, ठीक है। तो ये उनकी क्या थी, ड्रॉबैक थे, ठीक है। अब बात करते हैं mendeleev की periodic table के लिए, जो कि modern periodic table के लिए एक बेस माना जाता है। मतलब घर बनाना है, अंबुजा सीमेंट चाहिए या फिर आपका, अ, स्टील वाला सीमेंट चाहिए जो जंग रस्टिंग है, तो आप कहोगे भाई साहब जंग रस्टिंग दे दीजिए, लेकिन वो जंग रस-, जंग रस्टिंग जो सीमेंट है वो बना तो तब है ना जब सीमेंट की डिस्कवरी हो गई है, है ना। अगर सीमेंट की डिस्कवरी नहीं होती तो क्या वो सीमेंट आ जाता नया मॉडिफाई? नहीं आता ना। इसी तरीके से मान लीजिए कि अपन को घर बनाना है तो सबसे पहले एक ईंट की दीवार तो रखनी पड़ेगी ना, मतलब एक ईंट की आपको एक लेयर बिछानी पड़ेगी ना, सीमेंट तो बिछाना पड़ेगा। तो उसी तरीके से वो सीमेंट इंपॉर्टेंट है। तो सेम इसी कॉन्सेप्ट है कि modern periodic table बनाने के लिए अगर mendeleev की पीरियोडिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं होती ना तो आज modern periodic table शायद अपन को देखने को नहीं मिलती। और mendeleev की periodic table में सिर्फ इतनी ही गलती थी कि उन्होंने, बताऊंगा मैं उनको बताऊंगा, आप समझ जाओगे, ठीक है। तो mendeleev की periodic table जो है ना वो modern periodic table के लिए एक बेस है। क्या है? बेस। अगर ये नहीं तो modern periodic table नहीं, इसलिए अपन mendeleev की periodic table को ज़्यादा फोकस करते हैं। इसके अंदर आपसे टेबल नहीं पूछी जाती, इसके अंदर आपसे बस modern periodic table, ये mendeleev की जो periodic table है उसका कॉन्सेप्ट पूछा जाता है, ठीक है। इसको देख लेते हैं एक बार, हम्म, देखते हैं, कुछ ना कुछ खास सीखने को मिलता है, एक ना एक अटेम्प्ट से अपन को कुछ ना कुछ अलग सीखने को मिलता है, ठीक है। mendeleev की periodic table के बारे में देखें तो देखो, अकॉर्डिंग टू दिस, mendeleev के according the physical and chemical property of elements are periodic function of their atomic masses. मतलब कि जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज थी ना elements की, देख लीजिए आप, जो physical and chemical properties थी ना वो elements की, वो increasing order of atomic mass में जमी हुई थी, अरेंजमेंट थी। समझ सकते हो? समझ गए? अगर समझ गए तो कमेंट है ना आपके लिए, लिखो उसमें, मैं नहीं बताऊंगा, कमेंट में लिखो कि आप इस लाइन से क्या समझे, कि इनका ड्रॉबैक क्या रहा होगा, है ना, और इनका, अ, सक्सेस क्या रहा होगा, है ना, समझिए आप। तो ये आपसे जो डेफिनेशन है ना, ये हंड्रेड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा पूछी जाती है और यही काम की है, ठीक है, कि इन्होंने फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज जो elements है periodic table के अंदर उनको अरेंज किया increasing order of atomic mass के अकॉर्डिंग, ठीक है। ही अरेंज 63 elements, उन्होंने 63 elements को अरेंज किया, उनके टाइम पे 63 ही डिस्कवर हुए होंगे, तो उन्होंने 63 elements को क्या किया, अरेंज किया इस अकॉर्डिंग पे, in increasing order of atomic mass and found that there are, there was a periodic recurrence of elements with similar property and chemical property. और उन्होंने देखा जब वो जमा रहे थे ना, एक अकॉर्डिंग, एक अकॉर्डिंग, एक according, atomic mass increasing increasing increasing, उन्होंने देखा कि कुछ टाइम बाद एक एलिमेंट जो है वो पहले के एलिमेंट की प्रॉपर्टीज को शो कर रहा है, ठीक है। अपन देखते हैं ना कि मान लो अपन यहां से गए, जमीन में खुदाई करी, अपन को यहाँ जमीन क्या है, हार्ड है, खोदा अपन ने, अपन को कुछ सॉफ्ट सॉइल मिलेगी, है ना, और खोदेंगे आपको कुछ, अ, और सॉफ्ट कुछ मिलेगा, है ना, फिर आप और खोदोगे तो आपको फिर से पत्थर मिल जाएगा, फिर पत्थर खोदोगे फिर पानी मिलेगा। तो जो पत्थर मिला ना वो सेम ऊपर वाले पत्थर की प्रॉपर्टीज को शो कर रहा था ना, हार्डनेस को शो कर रहा था। सेम यही कॉन्सेप्ट है, मैं बताना चाह रहा हूँ, एक एग्जांपल लिया है, मैं नहीं कह रहा क्या पता कोई सॉइल ही ऐसा हो रेगिस्तान में आप खोदो तो रेत ही रेत मिले, तो वो कॉन्सेप्ट मेरा गलत हो जाएगा। <laughs> तो कुछ कुछ जगह कुछ कुछ चीजें गलत हो जाती है, ठीक है, हर जगह एक जैसी एक चीजें सेम नहीं रहती। तो आप देख सकते हो कि उन्होंने देखा जब उन्होंने एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग पे, उन्होंने इंक्रीजमेंट के अकॉर्डिंग पे एलिमेंट्स को जमाया, उन्होंने देखा कि कुछ टाइम बाद वो एलिमेंट जो है वो पहले के एलिमेंट की properties, chemical properties, physical properties को क्या कर रहा था, शो कर रहा था। समझ गए? He observed that elements with similar properties falls in the same vertical column. What is vertical column? मैंने आपको पहले ही बता दिया है, वर्टिकल यानी सीधा, कॉलम्स यानी डब्बा, एक के ऊपर एक डब्बा विद सीधा अरेंजमेंट क्या कहलाएगा, वर्टिकल कॉलम्स। उसको क्या कहते हैं आप, ग्रुप्स कहते हो। दैट्स गुड, समझ गए हैं। उसको आप क्या कहते हो, ग्रुप्स कहते हो, ठीक है, उसको आप क्या कहते हो, groups. The vertical columns are called groups. इन्हीं वर्टिकल कॉलम्स को आप ग्रुप कहते हो, और हॉरिजॉन्टल रोज को आप क्या कहते हो, पीरियड्स कहते हो। What is horizontal row? Horizontal मतलब लेटा हुआ, और रो का मतलब डिब्बे, सीधे सीधे डिब्बे, है ना। जब आप एक डिब्बा एक डिब्बा एक डिब्बा एक डिब्बा लेटे हुए जमाते हो ना, तो उनको कहते हैं अपन हॉरिजॉन्टल रो। उनको क्या कहते हो आप, पीरियड्स कहते हो। उनको क्या कहते हो आप, पीरियड्स कहते हो। जैसे कि ये डब्बा है, उसके अंदर एक डब्बा एक डब्बा एक डब्बा एक डब्बा, ये क्या है, हॉरिजॉन्टल रो, उसको आप क्या कहते हो, पीरियड्स कहते हो। अगर इसी को आप ऐसे जमा दोगे तो ये क्या कहलाएँगे, वर्टिकल कॉलम्स कहलाएँगे, ग्रुप्स कहलाएँगे, ठीक है। ऑल क्लियर, चलते हैं नीचे। इनकी टेबल आप देख सकते हो, देखो टेबल बड़ी अच्छी है ना, हम्म, कुछ देखेंगे इनके अंदर, कुछ है देखने लायक तो कुछ तो देख लेते हैं अपन। आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ग्रुप्स हैं वो कितने हैं, जरा ग्रुप काउंट करिए, ग्रुप काउंट करिए। चलो फीचर्स देख लेते हैं पहले, चलो आप इसको देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं। ग्रुप्स कितने हैं, वन, अ, देखो ग्रुप्स कितने हैं, ग्रुप्स क्या होते हैं, जो सीधे डिब्बे होते हैं वो। तो ग्रुप्स कितने हैं, one two three four five six seven eight, eight क्या हैं ग्रुप्स। और पीरियड्स कितने हैं, तो पीरियड्स देख लीजिए, सिक्स पीरियड्स हैं आपके, है ना। ये तो आपको पता चल गया। अब आप एक बार फीचर्स को देख लीजिए, आपको बढ़िया समझ में आ जाएगा, बढ़िया एकदम, है ना, बढ़िया।
सुनिए, features of mendeleev periodic table, Mendeleev की periodic table के कुछ खास फीचर्स कि क्या अनोखा था उनके periodic table के अंदर, देखते हैं, ठीक है। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, आप देख सकते हो, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेना ले लीजिए। Features of mendeleev periodic table देखते हैं। It consist of 8 vertical columns मानी ग्रुप्स। ग्रुप्स कितने थे इसके अंदर? 8 थे। और जो पीरियड्स थे वो कितने थे? 6 थे, हॉरिजॉन्टल रो, ठीक। In every period, in every period, period, in every period elements are arranged in increasing order of atomic mass. Periods के अंदर जो elements थे ना वो increasing order of atomic mass में क्या थे? जमे हुए थे। मानो कि ये पीरियड्स हैं, ठीक है, ये पीरियड्स हैं, तो इधर एक एलिमेंट है, इधर दूसरा है, इधर तीसरा है, इधर चौथा है, इधर पांचवा है। तो ये जो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ किसमें है? एटॉमिक मास। इसका मास कम है तो इसका ज्यादा है, इसका ज्यादा है, इसका ज्यादा है, इसका ज्यादा है। ऐसे increasing order of atomic mass में जो elements है वो जमे हुए हैं, ठीक है, समझ में आया? हम्म। पीरियड्स के अंदर एक बार पेन ले लेते हैं, ठीक है। He left gaps for the element not discovered at that time. भाई साहब सबसे मस्त फीचर था कि उन्होंने गैप छोड़ दिए उन elements के लिए जो कि अभी तक डिस्कवर ही नहीं हुए थे उस टाइम के अंदर, बट होने वाले थे, पक्का था, ठीक है। And name such elements by prefixing Sanskrit numeral, prefix दिया संस्कृत का, जैसे एका मतलब एक, द्वि मतलब दो, और त्रि तो है नहीं, मतलब तीन है ना, तो वो तो है नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। The name of the same group called eka boron, eka aluminium, which after discovery named as scandium और गैलियम। आफ्टर डिस्कवरी साइंटिस्टों ने जब उनको डिस्कवर किया तो कॉन्सेप्ट तो सही था, लेकिन उनको क्या नाम दे दिया गया? स्कैंडियम और गैलियम नाम दे दिया गया, एका बोरोन और एका एल्यूमिनियम। मस्त क्वेश्चन है भाई साहब। एका बोरोन का दूसरा नाम क्या है? क्या है? गैलियम नहीं, स्कैंडियम है ना, मैं भी कौन सा पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। One of the strength of Mendeleev periodic table was that, एक स्ट्रेंथ क्या थी उनकी, एक मजबूती थी, टाइट मजबूती थी, वो क्या थी उसको अपन देखते हैं कि when noble gases like helium, neon was discovered, neon were discovered, जब हीलियम और नियॉन जैसी गैसेस डिस्कवर्ड की गई जो कि नोबल गैस थी, they could be placed in a new group without disturbing the existing group. उनको जो ग्रुप में जगह छोड़ी थी ना उसी ग्रुप में जमा दिया गया, बिना उस पीरियड के, बिना उस ग्रुप के छेड़छाड़ किए। मतलब उन्होंने कुछ जगह छोड़ी थी, है ना, एका बोरोन ऐसा करके कुछ जगह छोड़ी थी, ऐसी और भी जगह छोड़ी थी, तो हीलियम और नियॉन को उन जगह पर एज it is place कर दिया गया बिना ग्रुप को बिगाड़े हुए, बिना अरेंजमेंट को बिगाड़े हुए उनको एज इट इज प्लेस कर दिया गया। और ये उनकी क्या थी, सबसे बड़ा स्ट्रेंथ था, ठीक है। और उसको देख लेते हैं एक बार, टेबल को देख लीजिए। देखो एक, एक चीज मैंने नहीं लिखी, उनके अंदर क्या है कि एक ग्रुप के अंदर ही इनके दो सब, दो सब ग्रुप थे। देखो ये फर्स्ट ग्रुप है, उसके अंदर दो ग्रुप है, ए और बी। दिख रहे हैं आपको? नहीं दिख रहा है, देखो मैं बताता हूँ। ये पहला ग्रुप है, इसके अंदर दो सब ग्रुप है, ए और बी, दो सब ग्रुप में डिवाइडेड है टेबल। और ऐसे ही उन्होंने क्या करी है, जगह छोड़ी है, है ना, ऐसे यहाँ भी जगह छोड़ी है, इधर जगह छोड़ी है, है ना। तो इस तरीके से उन्होंने जगह छोड़ी है, ठीक है। तो ये उनका क्या था, मस्त कॉन्सेप्ट था। बट एक चीज की गलती हो गई, एक चीज की क्या गलती हो गई, देखो increasing order of atomic mass था ना, ड्रॉबैक्स में पढ़ेंगे आप। <coughs> इस वाले ग्रुप को जरा देखिए आप, इस वाले कॉलम को देखिए आप, देखिए, ठीक है, देख लिया। अब इसको अपन ड्रॉबैक में पढ़ते हैं, आप बताइए मुझको कमेंट में क्या कर उसमें आपको क्या देखा। अब limitations of mendeleev periodic table की बात करें तो भाई साहब अच्छी टेबल थी, बट कुछ ना कुछ तो लिमिटेशंस रह ही जाती है ना। तो देखते हैं कि limitations of mendeleev periodic table क्या थी। पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो है ना वो एक ऐसा एलिमेंट है जो कि नोबल गैस भी बिहेव करता है और जो कि एल्कलाइन मेटल्स की तरह भी बिहेव करता है, और वो डिफरेंट है भाई साहब। वो कभी चाहे तो स्टेबल हो सकता है और कभी चाहे तो वो नोबल गैस बन सकता है, कभी चाहे वो एल्कलाइन मेटल्स है ना, तो अलग है वो। तो उसकी जो पोजीशन है वो फिक्स नहीं थी, वो बताई नहीं गई थी, ठीक है, ढंग से। Heavier elements were kept before the lighter elements, समझ गए? जो मैंने आपको ग्रुप बताया था ना, उसके अंदर यही कॉन्सेप्ट है। अब आप मुझको कमेंट में लिखिए। तो जो हैवियर एलिमेंट्स है ना, वो स्मॉल जो लाइटर एलिमेंट्स है उनसे पहले रख दिए गए, देख लीजिए आप, ठीक है। अभी नहीं दिख रहा है आपको, मैं दिखाऊंगा। Position of isotopes, what is isotopes और आइसोबार्स? आइसोटॉप्स और आइसोबार्स क्या है आप जानते हो, है ना। तो जो एलिमेंट्स है, जैसे आइसोटॉप्स की बात करें जिनका एटॉमिक नंबर क्या होता है सेम, बट ना मास नंबर क्या होता है डिफरेंट। आइसोटॉप्स ऑफ हाइड्रोजन आपको पता है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, भूल गए आप, देखिए नहीं बोले, H one one, H one two, H one three, ये क्या है आइसोटॉप्स, क्या है हाइड्रोजन के। इसका नाम है प्रोटियम, इसका नाम है ड्यूटेरियम, इसका नाम है ट्राइटियम। ये क्या है आइसोटॉप्स है, किसके? हाइड्रोजन के। किसके आइसोटॉप्स है? हाइड्रोजन के, जिनका एटॉमिक नंबर क्या है same but mass number different. ये क्या है आइसोटॉप्स। तो इनके बारे में कोई डिस्कवरी नहीं थी, इनके बारे में कुछ नहीं बताया था भाई साहब कि हाइड्रोजन का जो प्रोटियम है वो कहाँ पर रखा जाए, ड्यूटेरियम कहाँ पर रखा जाए, ट्राइटियम कहाँ पर रखा जाए, इनके बारे में कुछ नहीं कहा था। तो आइसोटॉप्स के बारे में ना कहना बहुत बड़ा क्या था, ड्रॉबैक था, क्योंकि ऐसे डिस्कवर होने थे भाई साहब, आइसोटॉप बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
अब इस वाले जो सेकंड वाला कॉन्सेप्ट है इसको जरा देख लेते हैं टेबल के अंदर कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। देखिए इस वाले कॉन्सेप्ट को देखते हैं कि जो मैं आपको बता रहा था इस ग्रुप के अंदर, इस ग्रुप के अंदर आप देखिए कोबाल्ट का एटॉमिक मास कितना है 58.93, निकल का एटॉमिक, एटॉमिक मास कितना है 58.71, है ना, और आयरन का कितना है 55.85। तो 55 के बाद में तो 58 आना चाहिए, सही है, लेकिन उसके बाद में 71 पहले आना चाहिए ना बजाय 93 के। तो 71 पहले आना चाहिए ना बजाय 93 के, आपको दिख रहा है 71 पहले आना चाहिए 93 के, तो निकल पहले आना चाहिए बजाय कोबाल्ट के, है ना। तो इसका अरेंजमेंट कुछ ऐसा होना चाहिए कि एफ ई निकल और कोबाल्ट कुछ ऐसा होना चाहिए, लेकिन हुआ गलत है, तो हेवियर एलिमेंट्स लाइटर एलिमेंट्स के पहले आ गए, समझ गए आप, ठीक है। आगे चलते हैं। अब बात करते हैं modern periodic table की। भाई साहब modern periodic table यानी अभी जो आप पढ़ रहे हो वो periodic table. Modern periodic table जो है ना वो इतनी सारी चीजें अपने अंदर लेके बैठी है कि आप जब उसको पढ़ने लगोगे तो आप उसके बारे में इतना लिख दोगे कि आप पन्ने भर सकते हो, ठीक है। उसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं पढ़ने लायक, ठीक है, modern periodic table के अंदर। सुनिए अब इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं, मैं इतना राम कथा कह रहा हूं तो कुछ पढ़ भी लेते हैं, ठीक है। Modern periodic table in nineteen thirteen, 1913 के अंदर हेनरी मोस्ले, हेनरी मोस्ले नाम के scientist showed that the atomic number of elements is more fundamental property. उन्होंने एक कदम आगे बढ़ाया, क्या, क्या करा सुनिए। डॉबिनियर का क्या काम था कि उन्होंने increasing atom-, increasing order of atomic mass लिया। न्यूलैंड का भी यही कॉन्सेप्ट था कि increasing order of atomic mass था। Mendeleev का भी यही कॉन्सेप्ट था कि increasing order of atomic mass था। सबकी गलती हुई, सबका टेबल फेल हुआ। इन्होंने कुछ अलग किया, इन्होंने क्या किया, increasing order of atomic number, that's अलग। एटॉमिक नंबर के इंक्रीजिंग ऑर्डर में उन्होंने एलिमेंट्स को जमाया, ठीक है, उनको फंडामेंटल प्रॉपर्टी बताई। On the basis of this he modify Mendeleev periodic table. उन्होंने mendeleev periodic table को क्या किया, मॉडिफाई किया। उन्होंने Mendeleev की जो periodic table थी उनको मॉडिफाई किया और क्या बताया, physical and chemical property of elements are a periodic function of their atomic mass. Important है। उन्होंने कहा कि एक periodic table के अंदर जो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ फिजिक, जो एटम एलिमेंट जमे हुए हैं वो किसके अकॉर्डिंग जमे हुए हैं, increasing order of atomic mass के अकॉर्डिंग क्या है वो जमे हुए हैं, ठीक है। <clears throat> सुनिए अब ये modern periodic table है, आपने इसको देख रखा होगा, आपने इसको पढ़ भी रखा होगा। अगर आपको इसके याद करना है इसको तो आप मेरी एक वीडियो देख सकते हो, one shot मैंने बनाया हुआ है how to learn periodic table by sub solution, आप देख सकते हो। उसके अंदर मैंने उसको बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से उसको याद करना सिखाया है, आप चाहो तो उसको जाकर देख सकते हो और आपको पूरी टेबल याद हो जाएगी, ठीक है। तो modern periodic table, periodic table of elements देख लेते हैं एक बार। सुनिए, <clears throat> ये लाइट कलर से जो रिप्रेजेंट करते हैं ना वो क्या है, एक मिनट देख लेते हैं, एक मिनट, ये गलत आ गया। ये लाइट कलर से जो रिप्रेजेंट करते, करते हैं वो एल्कलीन मेटल्स हैं, और ये एल्कलीन अर्थ मेटल्स हैं डार्क येलो, ये ट्रांजिशन मेटल्स हैं ब्लू कलर की, अदर मेटल्स हैं ये, ठीक है, और ये अदर नॉन मेटल्स हैं, ये नॉन मेटल्स हैं, ठीक है। अब एक चीज़ बड़ी कॉन्सेप्ट वाली है कि इधर तक आप जब देखते हो ना, तो इधर से जो इधर आते हैं वो कौन होते हैं, मेटल्स होते हैं, और इधर जब, जब आप जाओगे तो ये कौन होते हैं, नॉन मेटल्स। बट बीच में एक जिगजैग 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 लाइन पड़ती है जिसके अंदर कौन होते हैं, मेटेलॉइड्स होते हैं, जो कि नॉन मेटल भी नहीं होते ना मेटल होते हैं, वो बीच की प्रॉपर्टी शो करते हैं, वो कौन होते हैं, मेटलॉइड्स होते हैं। तो बीच में इसके मेटलॉइड्स भी पाए जाते हैं। तो बढ़िया क्लासिफिकेशन था भाई साहब कि यहाँ मेटल्स आ गए, यहाँ नॉन मेटल, सॉरी यहाँ मेटल्स आ गए, यहाँ नॉन मेटल्स आ गए, और बीच में मेटलॉइड्स आ गए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। सुनिए, अब सारी चीज आप जानते हो periodic table के अंदर, तो इसके अंदर अपन ज्यादा इतिहास नहीं रचेंगे, नहीं तो मैं कह रहा हूँ ना पेपर भर देंगे, तो बस वही काम है। तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर बड़ी अरेंजमेंट है कि पहले जो हाइड्रोजन है उसके बाद में एटॉमिक नंबर किसका है, हीलियम का, then lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, है ना, ओ सॉरी सोडियम, नियॉन, है ना। तो उसके increasing order of atomic number है, तो आपने periodic table को देख ही रखा है, बढ़िया जमाई है, ठीक है। इसके अंदर जो फीचर्स है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सबसे पहले वो देख लेते हैं, देन आपको मैं दोबारा इसके ऊपर लेके आऊंगा, टेंशन मत करिए, ठीक है। एक मिनट, फीचर्स देख लेते हैं। सुनिए, features of modern periodic table, modern periodic table के फीचर्स क्या क्या हैं एक बार देख लेते हैं। <coughs> देखिए, दिस टेबल हैव 18 वर्टिकल कॉलम्स, मानी ग्रुप। 18 क्या है इसके अंदर, ग्रुप्स हैं। 18 क्या है इसके अंदर, ग्रुप्स हैं। और 7 क्या है इसके अंदर, पीरियड्स हैं। 7 क्या है इसके अंदर, पीरियड्स हैं। 18 ग्रुप्स हैं और 7 पीरियड्स हैं, ठीक है। These, the groups are divided into, uh, are not divided into subgroups. और जो ग्रुप्स हैं वो सब ग्रुप के अंदर डिवाइडेड नहीं है। मतलब एक ग्रुप के अंदर जो mendeleev की देखा था अपन ने, ए बी दो सब ग्रुप थे, ऐसे वो modern periodic table में डिवाइडेड नहीं है। हेनरी मोस्ले की जो periodic table है उसके अंदर सब ग्रुप नहीं है, ठीक है। Elements present in a group have the same proper, uh, number, same number of valence electron and the valency. एक ग्रुप के अंदर ये ग्रुप है, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इसको हटाना पड़ेगा। सुनिए, हम्म, हम्म, मान लो ये ग्रुप है, ठीक है, तो इसके अंदर ग्रुप के अंदर जो एलिमेंट्स है ना, जो elements प्रेजेंट है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ क्या है, सॉरी सुनिए, जो ग्रुप्स के अंदर जो एलिमेंट प्रेजेंट है उनका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, आउटरमोस्ट शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, मतलब उसकी आउटरमोस्ट जो सेल है, एंड एंड की जो सेल है उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं, वही क्या कहलाते हैं, उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। तो जो फर्स्ट ग्रुप है उसके अंदर जितने भी elements प्रेजेंट है उनके सबके वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं। पहले ग्रुप के अंदर जितने भी एलिमेंट प्रेजेंट हैं उन सबके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है बिल्कुल सेम होते हैं, ठीक है। जैसे कि अपन देखेंगे अभी, रुको <clears throat> थोड़ा और सब्र करो। The number of shell increase as we go down the group. और जब अपन एक ग्रुप के नीचे दूसरे, अ, डाउन द ग्रुप जाते हैं, मतलब ये ग्रुप है, और जब अपन ग्रुप के नीचे ही नीचे जाते हैं तो अपन देखते हैं कि नंबर ऑफ शेल की होती है इंक्रीज होती है। क्यों होती है वो बढ़िया कॉन्सेप्ट है, उसको अपन देखेंगे अभी, ठीक है, समझ लीजिए अभी इंक्रीज होती है, ठीक है। डाउन द ग्रुप जो है वो शेल्स की होती है, इंक्रीज होती है। The element present in the group can identify, uh, have the identical chemical and physical properties like density, melting point. मतलब एक ग्रुप के अंदर जितने भी elements होते हैं ना, उनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, जैसे कि डेंसिटी हुआ, मेल्टिंग पॉइंट हुआ, वो उनकी क्या होती है, बिल्कुल फिजिकल प्रॉपर्टी भी क्या होती है, एक जैसी होती है, बिल्कुल सेम नहीं होती बट एक जैसी होती है, ठीक है। कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं होता उनके मेल्टिंग पॉइंट और फिजिकल पॉइंट में, वो केमिकल पॉइंट में, सॉरी। सुनिए <clears throat> modern periodic table, सुनिए ये जो पहला ग्रुप है <clears throat> आप कह सकते हो वन है, उनकी valency क्या है, ये पहले ग्रुप के अंदर जो elements हैं उनकी सबकी वैलेंसी इलेक्ट्रॉन क्या है, एक है, है ना, और उनकी valency क्या है, वन, ठीक है, इनकी valency क्या है, वन, सेकंड वाले की क्या है, टू, इसी तरीके से थर्ड वाले की क्या होगी, थ्री, फोर, ऐसे। तो उनके वैलेंसी इलेक्ट्रॉन जो है ना बिल्कुल दोनों सब पूरे ग्रुप elements के क्या होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं, हम्म, ठीक है, ये आपने देख लिया। हाँ, एक कॉन्सेप्ट ये था कि ग्रुप के अंदर जितने भी elements हैं उनकी शेल्स बढ़ती जाती है जब अपन डाउन द ग्रुप जाते हैं। सुनिए, हाइड्रोजन की बात करें तो उसका एटॉमिक स्ट्रक्चर कैसा होगा, हाइड्रोजन एक ऑर्बिट और एक इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन है, ठीक है। हीलियम की बात करें तो कैसा होगा, दो इलेक्ट्रॉन, और जब लिथियम की बात करें तो कैसा होगा, एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन और एक और शेल, फिर एक और तीसरा इलेक्ट्रॉन। तो अब हाइड्रोजन के बाद में तो लिथियम आ रहा है ना, हाइड्रोजन के बाद में कौन आ रहा है, लिथियम आ रहा है, है ना, हाइड्रोजन के बाद में कौन आ रहा है, लिथियम आ रहा है। तो आप देखोगे कि हाइड्रोजन के अंदर तो देखो एक ही शेल है, हाइड्रोजन के अंदर तो एक शेल है, लेकिन लिथियम के अंदर कितनी शेल है, 1 और 2। तो अपन जब डाउन दी ग्रुप जाते हैं ना तो नंबर ऑफ शेल्स क्या होती है, इंक्रीज होती जाती है। यही अपन कहना चाह रहे हैं कि डाउन दी ग्रुप जाने पर जो एलिमेंट्स है उनकी जो नंबर ऑफ शेल्स है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि इन-, अपन को इधर जाना होता है। जब इधर जाते हैं तो नंबर ऑफ जो इलेक्ट्रॉन है वो इंक्रीज होते हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट जो है वो इंक्रीज होता है एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग, है ना। तो नंबर इंक्रीज होते होते जब अपन एक के नीचे एक आते हैं तो वो इंक्रीज हो जाते हैं। देन अपन को एलिमेंट्स को एक और सेल बनानी पड़ती है, तब जमाना पड़ता है, तो जो सेल्स है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। बस इतना सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ठीक है। <clears throat> सुनिए, तो अपन एलिमेंट्स को कैसे डि-, अपन जमा सकते हैं, कैसे पता लगा सकते हैं कौन सा एलिमेंट periodic table के अंदर कहाँ पर है, अपन पता लगा सकते हैं। जैसे कि मान लो मैंने पोटेशियम आपको दे रखा है जिसका एटॉमिक नंबर 19 है और एटॉमिक मास कितना है 38 है, मैंने आपको दे रखा है। तो सुनिए, अब इसका आपको अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है तो देखिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, ऐसे। तो एस के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, 2। पी के अंदर 6 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं आउटरमोस्ट शेल के अंदर, और डी के अंदर 10 आ सकते हैं और एफ के अंदर 14 आ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ता है और आपने शायद सीख रखा होगा, है ना। सुनिए, अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं अपन, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one, ठीक है। तो पीछे का जब ये फोर एस वन आया ना, इसको उठा लीजिए एक डब्बे को, और इसको जब आप यहाँ रख, रखोगे तो देखो four S one, S one का मतलब क्या है कि ये एस ग्रुप के अंदर फर्स्ट ग्रुप है, मतलब ये एस क्या है यहाँ पर, कितने प्री, अ, कितने ग्रुप, अ, कैसे कह सकते हो कि आपके ब्लॉक्स होते हैं periodic table के अंदर 4 ब्लॉक्स होते हैं, एस पी डी एफ। कितने ब्लॉक्स होते हैं, 4, एस पी डी एफ। तो एस ब्लॉक के अंदर ये एलिमेंट है जिसके अंदर ग्रुप कौन सा है, पहला। इसका ग्रुप तो अपन को पता चल गया पहला, और ब्लॉक कौन सा है इसका, एस ब्लॉक है। कौन सा ब्लॉक है, एस, और ग्रुप कौन सा है, पहला, ठीक है, ये पता चल गया। अब आगे क्या लिख रहा है, इधर 4 लिख रहा है, आगे क्या लिख रहा है, 4। तो जो 4 है वो क्या बता रहा है कि ये नंबर ऑफ पीरियड्स कौन सा है। देखो 4 क्या बता रहा है, नंबर ऑफ पीरियड। तो पीरियड कौन सा है, 4, मतलब फोर्थ पीरियड के अंदर पहला जो ग्रुप है एस ग्रुप, उसका पहला ग्रुप और उसका फोर्थ पीरियड पे जो एलिमेंट है वही क्या है, पोटेशियम है, वही क्या है, पोटेशियम है, ठीक है। अब देखते हैं जरा पोटेशियम कहां पर है, देखते हैं। देखिए <clears throat> पोटेशियम आपको दिख गया, नहीं दिखा? देखिए ये एस क्या है, ब्लॉक है, ये एस ब्लॉक है, ये दोनों जो ग्रुप आते हैं वो एस ब्लॉक के अंदर आते हैं, ठीक है। एस ब्लॉक के अंदर ये पहला ग्रुप है, ये दूसरा ग्रुप है। पहले ग्रुप के अंदर देखिए फोर्थ जो पीरियड है ये रहा, और उसका पहला एलिमेंट कौन है, पोटेशियम। तो पता चल गया ना। इस तरीके से अपन पता लगा सकते हैं कि जो एलिमेंट है वो periodic table के अंदर कहां पर प्रेजेंट है, ठीक है, ऐसे अपन पता लगा सकते हैं। ओके, आगे चलें, चलो ठीक है।
<coughs> अब कुछ trends फॉलो होते हैं, एक मिनट इसको हटा देता हूँ। हम्म। सुनिए, अब कुछ trends फॉलो होते हैं periodic table के अंदर। मतलब मैंने कहा था ना periodic table बहुत खास है अपनी। Trends का मतलब क्या है, कुछ ऐसी, हम्म, कह सकते हो प्रॉपर्टीज हैं जो फॉलो होती हैं किसके अंदर, periodic table के अंदर। जैसे कि आप सबसे पहला देख सकते हो valency. Valency क्या है, मतलब कॉन्सेप्ट है। Valency क्या होती है कि उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन फिल हैं, कितने valency इलेक्ट्रॉन फिल हैं। तो valency इलेक्ट्रॉन आप देखते हो कि ग्रुप के अंदर तो सेम रहते हैं, अप टू डाउन जब अपन जाएँगे तो उनकी जो valency इलेक्ट्रॉन है क्या वो सेम रहते हैं? सुनिए देखते हैं, देखते हैं, सही है आपका, ठीक है, देखते हैं। सुनिए, in the periods it increase with respect, periods के अंदर व्हाट इज पीरियड्स? पीरियड्स मानी, पीरियड्स मानी, पीरियड्स मानी हॉरिजॉन्टल रो। तो ये पीरियड्स हैं, तो पीरियड्स के अंदर ये इंक्रीज होते हैं। पीरियड्स के अंदर क्या होते हैं, ये इंक्रीज। आप काइको इंक्रीज होते हैं, काइको होते हैं। हाइड्रोजन का, अ, अ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 होता है, बट हीलियम का 2 होता है, है ना, हीलियम एंड में आता है तो 2 होता है। लिथियम का 1 होता है, बेरिलियम का 2 होता है। तो अपन जब पीरियड्स के अंदर जाते हैं ना, तो हाइड्रोजन और हीलियम एक ही पीरियड के अंदर आ रहे हैं। तो जब उन, उनके अंदर अपन जाते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो आप देखते हो हीलियम का 2 है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, लेकिन हाइड्रोजन का 1 है, ठीक है। तो इंक्रीजमेंट हुआ ना। तो पीरियड्स के अंदर जब अपन जाते हैं, मतलब लेफ्ट से जब अपन राइट की तरफ जाते हैं, हाँ, तो क्या होता है, अपना नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन के होते हैं इंक्रीज होते हैं। After it, uh, after that it decrease on the other hand with respect to oxygen valency increase to plus, uh, from 1 to 7 in a group. सुनिए, अब ग्रुप के बारे में देखिए, valency remain same as outer electron configuration is same. Group के अंदर, ये ग्रुप है, उसके अंदर आपने देखा था एक ग्रुप के अंदर जितने भी elements प्रेजेंट है, अभी, अ, आप फीचर्स पढ़ के आए थे तो आपने देखा था ग्रुप के अंदर जितने भी elements प्रेजेंट है उन सबकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होती है, सेम होती है। हम्म, तो ये तो सेम होती है। तो आप देखोगे ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है लाइन, ग्रुप्स रिप्रेजेंट कर रही है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ग्रुप्स। और ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, पीरियड्स, ठीक है। तो पीरियड्स के अंदर इंक्रीज होते हैं और ग्रुप्स के अंदर डिक-, अ, सेम रहते हैं, डिक्रीज भी नहीं होते, ठीक है। सुनिए, अब atomic size की बात करें, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है, atomic size. Hmm, atomic size decrease on moving left to right in a, uh, period. Left to right ही जाते हैं, ठीक है, वो कॉन्सेप्ट है। मतलब साइज जो है ना वो लेफ्ट टू राइट जाने में एक पीरियड के अंदर, एक पीरियड क्या है, ये पीरियड है, उसके अंदर अपन लेफ्ट टू राइट जाएँगे ना तो साइज क्या होता है अपना, डिक्रीज होता है।
From left to right in a period due to increasing nuclear charge, nuclear charge बढ़ने के कारण। देखिए क्या होता है कि हाइड्रोजन, ये पहला पीरियड ले रहे हैं, पहला पीरियड ले रहे हैं जिसके अंदर हाइड्रोजन है और हीलियम है, ठीक है। इसकी valency 1 और इसकी valency है 2, ठीक है। सुनिए 2। अब सुनिए कि हाइड्रोजन का एटॉमिक, एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होगा, ये होगा, और हीलियम का क्या होगा, ये होगा, यही होगा ना, देख लीजिए एक बार, ठीक है, यही होगा ना। हम्म, तो आप देखोगे कि यहाँ पर शेल बढ़ी क्या, नहीं बढ़ी, शेल नहीं बढ़ी ना, atomic size नहीं बढ़ा, शेल नहीं बढ़ी, atomic size नहीं बढ़ा। क्यों नहीं बढ़ा, देखिए तो शेल्स जब बढ़ेंगे ना तब एटॉमिक मास, अ, जो, अ, शेल्स जब बढ़ेंगे जब atomic size इंक्रीज होगा, जब शेल ही नहीं बढ़ रहे तो atomic size को इंक्रीज होगा, नहीं होगा ना। तो देखिए इधर शेल बढ़ा क्या, हीलियम के कॉन्सेप्ट में नहीं बढ़ा, एक इलेक्ट्रॉन उसी जगह पर आ गया, उसी शेल के अंदर आ गया ना, दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं तो एक और भी आ गया, तो शेल नहीं बढ़ा, तो शेल नहीं बढ़ा तो साइज नहीं बढ़ेगी, और जितना इलेक्ट्रॉन अपन लेंगे उतना ही प्रोटॉन बढ़ेगा, मतलब न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा। तो न्यूक्लियर चार्ज जब बढ़ेगा तो वो सबको पास पास रखेगा, क्योंकि पहले ही तो शेल है तो सबको पास पास रखेगा, तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने से साइज भी कम हो जाती है, और क्योंकि शेल नहीं बढ़ रही तो साइज भी नहीं बढ़ रही। तो इस कॉन्सेप्ट में जब अपन पीरियड में जाते हैं लेफ्ट टू राइट तो साइज नहीं बढ़ती है, समझ गए आप। और जब अपन जाते हैं ग्रुप्स के अंदर, जब बात करते हैं अपन ग्रुप्स, तो क्या देखते हैं अपन कि it increase down the group as number of shell increase, मतलब ग्रुप्स के अंदर शेल्स बढ़ती है। आपको पता है कि हाइड्रोजन और लिथियम, हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 और लिथियम का कितना है 3, एटॉमिक नंबर 3 है लिथियम का, और हाइड्रोजन का क्या है 1। तो इसका एटॉमिक, अ, अ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 है और इसका भी 1 है, होने को तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 है, बट जब atomic size की बात करें तो सुनिए इसका atomic size क्या, एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होगा ये, और लिथियम का क्या होगा 1 2, एक और शेल और तीसरा, ऐसे ही होगा ना, पहले शेल के अंदर 2 और फिर दूसरा बनाना पड़ेगा एक के लिए। तो क्या शेल बढ़ा? यस बढ़ा, और शेल बढ़ेगा तो atomic size बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज क्या हो जाएगा, लेस इफेक्टिव हो जाएगा, क्योंकि शेल्स बढ़ रहे हैं और अब वो उतना जोर नहीं लगा पा रहा है जितना वो पहले शेल के ऊपर लगा, लगा पा रहा है, तो इसलिए न्यूक्लियर चार्ज भी कम होगा, और न्यूक्लियर चार्ज कम होगा तो शेल्स तो इंक्रीज कर ही रही है, तो साइज बढ़ेगा, है ना, साइज बढ़ेगा, ठीक है। तो इसलिए अपन देखते हैं कि आपको यहाँ पर दे रखा है कि ये पीरियड्स हैं, और पीरियड्स के अंदर, पीरियड्स के अंदर जब अपन लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज क्या होता है, डिक्रीज होता है, क्योंकि नंबर ऑफ शेल इंक्रीज नहीं हो रही और एटॉमिक, अ, जो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है वो बढ़ रहा है, ठीक है। और जब अपन प्री, अ, ग्रुप्स के अंदर आते हैं तो अपन देखते हैं कि ग्रुप्स के अंदर ये इंक्रीज होता है, क्योंकि नंबर ऑफ शेल क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, नंबर ऑफ शेल क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। ठीक है, इतना कॉन्सेप्ट समझ में आया। अब आगे चलते हैं। अब metallic and non metallic properties को देख लेते हैं। अब metallic property की बात करते हैं कि periodic table के अंदर जो metallic property है वो कैसे बिहेवियर शो करती है, कैसे डिफरेंस शो करती है। metallic property का मतलब क्या है कि मेटल्स का होना, वो क्या कहलाता है, metallic property कहलाता है, है ना। metallic property मतलब मेटल्स की प्रॉपर्टी, और not metallic मतलब नॉन मेटल की प्रॉपर्टी। तो आपको पता है कि पीरियड्स के अपना जो टेबल है ना, उसके अंदर इधर की साइड कौन है, मेटल्स, उधर की साइड कौन है, नॉन मेटल्स। तो कहना क्या चाह रहे हैं कि अगर पीरियड्स के अंदर अपन लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो यहाँ पर मेटल्स है, मेटल्स है, मेटल्स है, लेकिन एक कंडीशन ऐसी आएगी कि नॉन मेटल आना चालू हो जाएँगे। तो क्या metallic property बढ़ रही है? नहीं, घट रही है, क्योंकि कुछ टाइम बाद नॉन मेटल आना चालू हो जाएँगे पीरियड्स के अंदर, पता है आपको। तो इसलिए पीरियड्स के अंदर जो metallic property है, जो metallic property है वो क्या होती है, डिक्रीज होती है। अब ग्रुप्स के अंदर बात करें तो ग्रुप्स के अंदर आप देखोगे कि मान लो कि इधर की साइड मेटल्स हैं तो मेटल्स के अंदर ये ग्रुप आता है, तो इस ग्रुप के अंदर जो भी एलिमेंट्स होंगे सब मेटल होंगे। तो ग्रुप के अंदर जब अपन बढ़ते हैं तो metallic property क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो ग्रुप्स के अंदर metallic property क्या होती है, इंक्रीज होती है। कॉन्सेप्ट समझ में आया? ठीक है। अब non metallic property की बात करें तो आपको पता है पीरियड्स के अंदर कुछ टाइम बाद नॉन मेटल आना चालू कर देते हैं, नॉन मेटल आना चालू कर देते हैं। तो आप देखोगे कि यहाँ पर non metallic property क्या हो रही है, बढ़ रही है पीरियड्स के अंदर, क्योंकि यहाँ पर मेटल है, मेटल है, मेटल है, मेटल है, मेटल है, फिर non metal, non metal, non metal. तो यहाँ पर लेफ्ट टू राइट जाने पर non metallic property क्या हो रही है, बढ़ रही है। non metallic property क्या हो रही है यहाँ पर, बढ़ रही है पीरियड्स के अंदर, और ग्रुप्स के अंदर डिक्रीज होगी, क्योंकि आपको पता है कि इधर की साइड कौन है, मेटल्स है। तो यहाँ पर जो भी ग्रुप होगा उसके अंदर क्या नॉन मेटल होगा, नहीं होगा। तो इधर क्या हो रही है, वो डिक्रीज हो रही है। सही है, कॉन्सेप्ट समझ में आया? ठीक है, आगे चलते हैं। अब सुनिए, electron negativity, electron negative, it is a tendency to attract shared electron in chemical bond. Electron negativity की बात करें अपन तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का मतलब दूसरे के इलेक्ट्रॉन को खींचना। तो ये कौन अच्छा काम कर लेता है, तो आपको पता है सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कौन होता है, फ्लोरीन होता है। हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी किसके पास होती है, फ्लोरीन के पास होती है। हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी किसके पास होती है, फ्लोरीन के पास होती है, जिसको अपन एफ से डिनोट करते हैं। ये हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी होती है। मतलब ये कहाँ पर पाई जाती है, पीरियड्स के अंदर। ये इंक्रीज होती है पीरियड्स के अंदर, क्या होती है, इंक्रीज। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि एक पीरियड के अंदर जब अपन लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। वो क्यों इंक्रीज होती है, क्योंकि इधर शेल्स नहीं बढ़ती। आपको पता है पीरियड्स के अंदर एक मिनट, आपको पता है कि पीरियड्स के अंदर क्या होता है, सेल्स इंक्रीज नहीं होता है, है ना। एक इलेक्ट्रॉन मतलब एक सेल बढ़ा, उसी के अंदर इलेक्ट्रॉन आते चले जाते हैं, तो मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो दूसरों को अट्रैक्ट करना आसानी रहेगा ना। मान लो कि इलेक्ट्रॉन एक ही सेल है, मान लो कि, अ, एक मिनट, मान लो कि एक इलेक्ट्रॉन है जिसके आउटर शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, और फिर एक और शेल है जिसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है। अब ये एक इलेक्ट्रॉन लेना चाह रहा है, अब ये एक इलेक्ट्रॉन क्या लेना चाह रहा है, चाह रहा है लेना, तो इसको आसानी रहेगी ना लेने के लिए, क्योंकि शेल्स बढ़ नहीं रही है, एक ही शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, न्यूक्लियर चार्ज भी ज्यादा है, तो आसानी से एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो मतलब इसकी टेंडेंसी अच्छी है कि वो इलेक्ट्रॉन जल्दी से ले लेगा, है ना। लेकिन अगर पीरियड्स की बात करें तो प्लस वन valency होती है, है ना। अगर एक ही पीरियड की बात करें, दूसरे की प्लस टू, valency सबकी सेम होती है, सेल्स इंक्रीज होती है। जब सेल्स इंक्रीज हो रही है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम हो रहा है, सेल्स इंक्रीज हो रही है तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम हो रहा है, और चार्ज कम हो रहा है तो अट्रैक्शन है ना, जो पावर है इलेक्ट्रॉन खींचने की, वो भी कम हो रही है। तो इसलिए ग्रुप्स के अंदर ये पावर क्या हो जाती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो जाती है, ठीक है। तो अपन देखते हैं कि पीरियड्स के अंदर ये बढ़ती है और ग्रुप्स के अंदर ये घटती है, ठीक है। नेचर ऑफ ऑक्साइड्स की बात करें, एसिडिक या बेसिक कैरेक्टर को बनाना, कि पीरियड्स के अंदर एसिडिक कैरेक्टर बढ़ते हैं या घटते हैं, वो क्या है, मतलब एसिडिक मतलब जो कि इलेक्ट्रॉन लोन पेयर को लेने की क्षमता रखे, वो क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन पेयर को दे वो क्या होते हैं, बेसिक होते हैं। तो अपन देखते हैं कि पीरियड्स के अंदर जब अपन जाते हैं तो शेल्स इंक्रीज नहीं होती, मतलब सेल इंक्रीज नहीं हो रही है तो एटॉमिक न्यूक्लियर, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है, इलेक्ट्रॉन उसी सेल के अंदर आ रहा है, तो उधर लोन पेयर लेने की क्षमता क्या है, ज्यादा है, तो उधर ज्यादा है तो उधर एसिडिक कैरेक्टर क्या है, ज्यादा है। लेकिन जब हम ग्रुप्स के बारे में बात करें तो शेल्स नहीं बढ़, शेल्स बढ़ती है, शेल्स बढ़ती है तो न्यूक्लियर चार्ज कम होता है, तो कम होता है, क्या वो लोन पेयर लेंगे? नहीं, उनसे कोई लोन पेयर ले जाएगा। अपन देखते हैं कि जो लोन पेयर डोनेट कर दे वो बेसिक, और जो लोन पेयर ले ले वो एसिडिक। तो ले कौन लेगा, जिसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा किसकी होती है, ग्रुप्स में लेफ्ट राइट जाने पर। तो लेफ्ट टू राइट जाने पर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बढ़ती है, इसीलिए acidic character left, left to right जाने पर क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है। उनको टेंडेंसी है कि वो लोन पेयर बहुत आसानी से ले सकते हैं, और जो आसानी से लोन पेयर ले लें, जो लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं वो एसिडिक, और जो लोन पेयर डोनेट करते हैं वो बेसिक। तो लोन पेयर डोनेट कौन करेगा, ग्रुप्स में डोनेट करेंगे, क्योंकि उनका जो शेल से बढ़ रही है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम हो रहा है, तो इसलिए जो ग्रुप के अंदर जो एलिमेंट है वो लोन पेयर डोनेट करते हैं कि आराम से ले जाओ भाई साहब, हमारे पास न्यूक्लियर चार्ज नहीं है, तो इसलिए उनके पास बेसिक कैरेक्टर बढ़ता जाता है, ठीक है। तो अपन देखते हैं कि पीरियड्स के अंदर एसिडिक कैरेक्टर बढ़ता है और ग्रुप्स के अंदर बेसिक कैरेक्टर बढ़ता है, क्योंकि यहाँ पर लोन पेयर लोन पेयर एक्सेप्टर हैं कहां पर, पीरियड्स के अंदर, और यहां पर लोन पेयर डोनेटर हैं। क्या है, डोनेटर हैं। यहां पर लोन पेयर डोनेट करते हैं इसलिए बेसिक कैरेक्टर बढ़ता है। या फिर आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉन का लेना, जो इलेक्ट्रॉन लेगा वो एसिडिक और जो इलेक्ट्रॉन देगा वो बेसिक, ऐसे भी समझ सकते हो, ठीक है। तो यहां पर कुछ सीरीज दे रखी है आपको कि ये वीक, ये देखो स्ट्रॉन्ग बेस, ये स्ट्रॉन्ग एसिड, ये एसिडिक कैरेक्टर, ये बेसिक कैरेक्टर और ये वीकली एसिडिक, ये न्यूट्रल के कंडीशन में, ठीक है। और आपको एक चीज बताऊं, पीएच स्केल इसके लिए काम आता है। एसिडिक और बेसिक कैरेक्टर को नापने के लिए कौन काम आता है, पीएच स्केल। क्या काम आता है, पीएच स्केल। अब उसका मतलब क्या है, पीएच स्केल में आप क्या देखते हो, अगर जगह है तो बता देता हूं, ये देखो पीएच स्केल के काम आता है। देखिए पीएच स्केल के अंदर एक स्केल है जिसके अंदर ये सेवन है, ये फोर्टीन है और ये जीरो, ठीक है, ये वन मान लो, ठीक है, वन वन सेवन फोर्टीन। सेवन जो है ना वो क्या है, न्यूट्रल, वो क्या है, न्यूट्रल। अगर सेवन किसी का पीएच है ना तो वो क्या है, न्यूट्रल, वो ना तो एसिडिक है ना बेसिक है। अगर किसी का पीएच जो है वो वन से लेकर सेवन के बीच में है तो वो क्या है, एसिडिक, वो क्या है, एसिडिक। और सेवन से लेकर फोर्टीन के बीच में है तो क्या है, बेसिक, ठीक है, वो क्या है, बेसिक, ठीक है। तो आप समझ गए ना, ऐसे आप पीएच नहीं पता लगा सकते हो किसी के पीएच से कि वो एसिडिक है या बेसिक। इसी के साथ में अपना चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगी है, आपको समझने में आया है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हुए हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर देना अगर तक लाइक नहीं किया है तो आपने, और कमेंट में बताना कि कैसा लगा आपको वीडियो, ठीक है। और यहीं पर मैं आपका थैंक यू भी कर देता हूँ, थैंक यू फॉर वॉचिंग, ठीक है। राइटिंग कुछ ऐसी है, ठीक है, तो दिक्कत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइबर कंप्लीट करिए अपन, है ना। और बनते हैं आगे की नेक्स्ट वीडियो के, ओ, सॉरी, बढ़ते हैं आगे की नेक्स्ट वीडियो के तरफ, और थोड़ा इंतजार, आपकी नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आएगी, ठीक है, term2 से पहले। Thank you for watching, keep supporting, keep tracking, thank you.